हेलो एंड welcome दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके snapchat ऐप के अंदर कुछ इस तरीके से यहाँ पे ये प्रॉब्लम आ रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे to use Snapchat please allow access to local storage, आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पे बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पे snapchat ऐप को ढूंढना है और उसके ऊपर आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से यहाँ पे प्रेस करके रखना है। snapchat ऐप के ऊपर प्रेस करके रखने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पे ऑप्शन आएंगे। अब आपको यहाँ पे बीच में देख सकते हैं यहाँ पे ऐप इन्फो का ऑप्शन आ चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ऐप इन्फो का आइकॉन कुछ इस तरीके से यहाँ पे आई का आइकॉन है। आपको सिंपली यहाँ पे ऐप इन्फो के ऊपर क्लिक कर देना है। ऐप इन्फो के ऊपर क्लिक करने के बाद नीचे आपको यहाँ पे ऐप परमिशन दिखाई देगा। आपको यहाँ पे ऐप परमिशन के ऊपर क्लिक कर देना है। ऐप परमिशन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल कर देना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे फोटोज एंड वीडियोस दिखाई देगा। आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देना है और इसे यहाँ पे अलो के ऊपर क्लिक कर देना है। इसे अलो के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बैक आना है। बैक आने के बाद मैं आपको यहाँ पे snapchat ऐप ओपन करके दिखा देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमारा वो प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। अगर आपको इस वीडियो से मदद होती है तो प्लीज दोस्त के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है।